अगर आपके वीडियो में कोई ऐसा अब्जेक्ट आता है जिसे आप नहीं चाते हो वो सीन में आए और या तो वो सीन को खराब कर रहा है या आपको वो अच्छा नहीं लग रहा है वहाँ पे तो अगर आपको उसको रिमूव करना हो तो आप कौन सा तरीका यूज करते हो त अबी आफटरफेक्ट का नया वर्जिन जो है उन्होंने एक नया प्लगीन उसमें एड किया है कंटेंट अवेर फिल करके जैसा कि पहले हम क्या करते थे कि हमें इन चीजों को रिमूव करने के लिए उन्हें पेंट करते थे पेंट आर्टिस जो एक्शली में पेंट करते ह हैं उन्हें जादा पता होगा कि हमें एक एक फ्रेम को पेंट करना होता है और या तो हमें उसे इस तरीके से पेंट करके या उसे ट्रैक करके हमें उस चेका पर लगाना होता है ताकि यह अबजेक्ट रिमूव हो जाए तो आज हम इस कंटेंट अवेर टूल की हैल्प से हम इस signboard को यहां से remove करेंगे तो इसके लिए हमें करना क्या है यह नया version जो after effect का है आपको अपनी footage को mask करना है जो भी object आप वहां से हटाना चाहते हो mask करने के बाद मैं just mask का mode change कर रहा हूँ none पे ताकि मैं देख सकूँ अपने mask को तो मैं अभी क्या कर रहा हूँ मैं उसे track कर रहा हूँ according to the movement मैं mask को सिर्फ animate कर रहा हूँ जो आप path पे keyframe लगा के कर सकते हैं मैं आपको fast forward कर के दिखा रहा हूँ आपको उसे adjust करना है according to the movement side में आप panel में tracker भी देख सकते हो अगर आपका object जो है वो easily trackable है तो आप mask बना के भी उसे track कर सकते हो तो जैसे कि मैंने अभी mask को animate कर दिया है तो मैं क्या करता हूँ मैं उसका mode change करता हूँ subtraction में जब भी आप ये चीज़ कर रहे हो तो mask हमेशा subtraction में रहना चाहिए क्योंकि content aware fill को background में कुछ नहीं चाहिए होता है जो भी आप remove कर रहे हो उसके background में कुछ भी नहीं चाहिए होता है मैं थोड़ा expand कर देता हूँ मैं mask को थोड़ा सो और adjustment कर लेते हैं मैं सिरफ ये background रख रहा हूँ ताकि आप लोगों को दिखा सकूँ की मैंने क्या कट के है लेकिन आपको यहाँ पर नहीं रखना है जब यहाँ इस टूल को यूज कर रहे हो तो आपको background में कुछ नहीं रखना है वो blank रहना चाहिए उसके बाद आपको क्या करना है यह आपको यहाँ पर इस तरह से update दिखाएगा उस स्मॉल सी विंडो पर अब जस्ट आपको इस बटन पर यहाँ पर क्लिक करना है उसके बाद क्या होगा आफटर फैक्ट इसे आटमेटिक एनलाइज करेगा और फिर आपको रिजल्ट देगा और जैसे कि आप देख सकते आपको रिजल्ट मिल रहा है आपका जो अबजेक्ट आटमेटिकली वो रिमॉफ हो चुका है तो यह एक सिंपल और अच्छा टूल है ऐसे अबजेक्ट को हटाने के लिए जो आप किसीन को या तो खराब करें या तो आपको सीन में वो चीज़ चाहिए ही नहीं यह आप देख सकते हैं कंपैशन में यह वीडियो जो लेफ साइड में वीडियो है वो और जिनल वीडियो है और राइट साइड में जो अभी हम ने किया तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कीजिए सब्सक्राइब केजिए और ऐसी ही चीजों को जानने के लिए और भी अपडेट में आपको देता रहूँगा टैक्स पर वाचिंग